नमस्कार दोस्तों, Hindi Sahityawarta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। nta ugc net hindi की तैयारियां हम कर रहे हैं दोस्तों। तो इसके अंतर्गत हम अपना दूसरा यूनिट कर रहे हैं, जिसमें हम आज अपने दूसरे यूनिट का जो आदिकाल है दोस्तों उसका आखिरी भाग करने जा रहे हैं। इसके अंतर्गत हम पढ़ेंगे आज आदिकालीन लौकिक साहित्य और अपभ्रंश के जो प्रमुख रचनाकार हैं उनके बारे में। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। सबसे पहले हम देख लेते हैं दोस्तों कि अपभ्रंश के जो प्रमुख रचनाकार हैं। हालांकि हम अपभ्रंश जो भाषा है उसके बारे में पढ़ चुके हैं दोस्तों, लेकिन जो अपभ्रंश के जो रचनाकार हैं दोस्तों उनके बारे में हमने उस वक्त जो अपनी पहली इकाई थी वहां पर नहीं पढ़ा था। तो आज हम थोड़ा सा उस चीज़ के बारे में देख लेते हैं कि अपभ्रंश के जो प्रमुख रचनाकार हैं वो कौन-कौन से हैं। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों, ये कहते हैं कि आदिकाल का जो द्वितीय प्रकरण है वो अपभ्रंश काल का है। जब भी हम दोस्तों आचार्य रामचंद्र शुक्ल के इतिहास की जो पुस्तक है उनकी उसको देखेंगे दोस्तों, तो उसका जो दूसरा प्रकरण है वो क्या है, वो है अपभ्रंश काल। तो कई बार यहाँ से इस तरीके से भी एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है कि जैसे एक बार पहले nta ugc net hindi के जो परीक्षा थी उसमें ये प्रश्न पूछा गया था कि कौन से प्रकरण में ये चीज़ वर्णित है। तो हो सकता है कि इस तरीके से कई बार प्रश्न पूछा जाए। तो जो दूसरा प्रकरण है दोस्तों वो किस चीज़ का है, अपभ्रंश काल का है। अपभ्रंश के जो प्रमुख कवि हैं दोस्तों वो हैं Swayambhu सबसे पहले, और उसके बाद आते हैं इसमें आपके, अ, पुष्पदंत, और फिर आता है आपका धनपाल, और उसके बाद आते हैं जो तीस जो चौथे हैं अब्दुल रहमान, और उसके बाद अन्य जो हैं। सिलसिलेवार तरीके से देख लेते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं Swayambhu को। तो जो Swayambhu हैं दोस्तों, यहाँ पर दो बार हो गया है, आप इसको एक बार ही लिखिएगा। जो Swayambhu हैं इनका जन्म जो है दोस्तों वो सात सौ तिरासी ईस्वी के आसपास माना जाता है। तो ये जैन परंपरा के प्रथम कवि माने जाते हैं। डॉक्टर जैन के मत अनुसार वे कर्नाटक प्रदेश के निवासी थे। तो डॉक्टर जैन क्या मानते हैं कि ये कर्नाटक प्रदेश के क्या हैं, निवासी हैं। और अपभ्रंश की भाषा के दोस्तों ये क्या हैं, ये प्रथम कवि माने जाते हैं। कौन? जो Swayambhu हैं, इनको क्या कहा जाता है कि ये, ये अपभ्रंश भाषा के प्रथम कवि हैं। तो जो डॉक्टर रामकुमार वर्मा हैं वो क्या कहते हैं इनको, जब हम अपने जिस वक्त हमने ये क्लास में पीछे वाली क्लास में पढ़ा भी था कि हिंदी का प्रथम कवि अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग कवियों को माना है। तो डॉक्टर रामकुमार वर्मा क्या मानते हैं कि जो हिंदी का प्रथम कवि है वो कौन है, Swayambhu ही है। ठीक है, तो Swayambhu को दोस्तों और देखिए क्या कहा जाता है, इन्हें कहा जाता है अपभ्रंश का वाल्मीकि तथा व्यास। तो इस तरीके से भी कई बार हो सकता है एग्जाम में पूछा जाए कि अपभ्रंश का वाल्मीकि तथा व्यास किसे कहा जाता है, तो वो है Swayambhu. क्लियर है दोस्तों? तो चलिए अब हम देख लेते हैं जो Swayambhu की रचना है दोस्तों उनके बारे में देख लेते हैं कि इन्होंने कितने से ग्रंथ लिखे हैं। तो अगर इनके ग्रंथों की बात की जाए तो इन्होंने तीन इनकी जो महत्वपूर्ण या प्रमुख कृतियां हैं दोस्तों, जिसमें से पौमचर्यु अपूर्ण है इनकी रचना, और दूसरी है रिठणेमी चर्यु और तीसरा है Swayambhu छंद। तो ये जो तीन इनकी महत्वपूर्ण रचनाएं हैं दोस्तों, जो पौम चर्यु है देखिए उसमें क्या है, उसमें राम के चरित्र का वर्णन हमें मिलता है। क्लियर है दोस्तों? तो पौम चर्यु को पूर्णता उनके बेटे त्रिभुवन ने प्रदान की। तो मतलब कि ये क्या थी, ये अधूरी रचना थी, इसको पूर्ण किसने किया, त्रिभुवन ने पूरा किया। और Swayambhu ने जो अपनी भाषा को क्या कहा था दोस्तों, उन्होंने कहा था अपनी भाषा को देशी भाषा। जो डॉक्टर नगेंद्र है देखिए वो क्या कहते हैं Swayambhu के बारे में, यद्यपि Swayambhu ने प्रचलित रामकथा के सत्यों से पलायन नहीं किया है, तथापि राग विराग की दार्शनिक स्थितियां सर्वत्र प्रधान रही हैं। तो ये इनका कथन है दोस्तों, हो सकता है कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाए तो आप इसको भी याद कर लीजिएगा। तो ये था दोस्तों Swayambhu के बारे में थोड़ी सी जानकारी। अब हम देख लेते हैं जो दूसरे कवि हुए हैं अपभ्रंश के जो रचनाकार, वो हैं पुष्पदंत, और इनका सब है दोस्तों दसवीं शताब्दी। तो इन्हें कहा जाता है हिंदी का भवभूति। अगर इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि हिंदी का भवभूति किसे कहा जाता है तो वो है पुष्पदंत। और इससे पहले हमने पढ़ा था दोस्तों कि जो Swayambhu थे उन्हें क्या कहा जाता है, अपभ्रंश का वाल्मीकि तथा व्यास। क्लियर है दोस्तों? अब देखिए जो शिव सिंह सेंगर हैं, अब ये किसको, ये पुष्पदंत को मानते हैं पहला कवि, है ना। तो सेंगर किसको मान रहे हैं अब, पुष्पदंत को मानते हैं पहला कवि, और उन्होंने पुष्पदंत को भाखा की जड़ भी कहा है। तो इस तरीके से अगर प्रश्न पूछा जाए कि भाखा की जड़ किस विद्वान को कहा जाता है और किसने कहा, तो भाखा की जड़ बोलते हैं पुष्पदंत को ही, और ये स्वीकार किया है किसने, शिव सिंह सेंगर ने ही। तो मान्यखेट के जो प्रतापी राजा कर्ण के महामात्य भीम थे, उनके ये क्या थे, सभा कवि थे। क्लियर है दोस्तों? इनके तीन महत्वपूर्ण ग्रंथ हैं, जैसे ये पहला है देखिए महापुराण, जसहर चर्यु और नय कुमार चर्यु। तो देखिए दोनों में कॉमन चीज क्या है पुष्पदंत और Swayambhu में, कि दोनों ने तीन तीन रचनाएं इनकी उपलब्ध हमें मिलती हैं। तो चलिए इनकी रचनाओं के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। जो महापुराण है दोस्तों, इनकी जो रचना, इसमें जो तिरसठ महापुरुष हैं उनके चरित्र, तो इनके जो तीन हैं देखो, चर्यु चर्यु चर्यु। तो चर्यु का मतलब क्या है, जसहर चर्यु, नय कुमार चर्यु, हालांकि पहला जो है महापुराण है, ठीक है। लेकिन ये तीनों क्या है, ये चरित काव्य हैं। चरित काव्य मतलब जिनमें किसी के चरित्र चित्रण की बात कही गई हो। तो देखिए इसमें तिरसठ जो महापुरुष हैं उनके चरित्र का सुंदर काव्य रीति से वर्णन किया गया है, और इसी के चलते इस इसे तिरसठी महापुरुष गुणालंकार कहा जाता है। तो कई बार तिरसठी महापुरुष गुणालंकार, तो दो दो चीजें नहीं है, एक ही चीज है, ठीक है। तिरसठी महापुरुषों महापुरुष गुणालंकार और महापुराण, ठीक है, इसका दूसरा नाम है ये, इसलिए है क्योंकि इसमें तिरसठ जो महापुरुष हैं उनका चरित्र चित्रण है। देखिए कौन कौन से हैं इसमें, चौबीस जो ती, जैन तीर्थकर हैं और बारह चक्रवर्ती एंड नाइन इसमें वासुदेव हैं और नौ प्रति वासुदेवों और नौ बलदेवों, तो इनका इसमें चित्रण मिलता है दोस्तों, ठीक है। आगे देखिए फिर कहता है कि जसहर चर्यु में यशोधरा का जीवन वृत्त है। तो जो जसहर चर्यु है दोस्तों, इसमें क्या है, यशोधरा का जीवन चरित्र मिलता है, ठीक है। तो इसे जसहर चरित भी कई जगह आपको मिल जाएगा ये जसहर चरित्र, ठीक है। तो जसहर से अभिप्राय है यशोधरा, तो इनका जो पूरा जीवन है दोस्तों इसमें वर्णित है, ठीक है। दूसरा है नय कुमार चरियु, तो इसमें है कामदेव के अवतार जो नाग कुमार हैं उनका चरित्र चित्रण इसमें किया गया है। तो देखिए इनके जो चरित काव्य हैं, मतलब इनकी जो रचनाएं हैं, इसमें क्या है, चौपाई छंद का प्रयोग किया है। किस छंद का प्रयोग किया गया है दोस्तों इसमें, चौपाई छंद का, क्लियर है। फिर जो पुष्पदंत थे उन्होंने खुद को क्या दी थी, कुछ उपाधियां दी थी। जैसे हमने पिछली क्लास में पढ़ा था अमीर खुसरो ने खुद को तूती हिंद की उपाधि दी थी, ठीक वैसे ही इन्होंने भी खुद को उपाधियां दिया। देखिए अभिमान मेरु, काव्य रत्नाकर, कवि कुल तिलक, कव पिसल या काव्य पिशाच। तो ये इनकी जो उपाधियां हैं दोस्तों जो इन्होंने खुद को स्वयं ही प्रदान की थी। ये था पुष्पदंत के बारे में थोड़ी सी जानकारी दोस्तों। अब हम देख लेते हैं जो तीसरे हुए हैं धनपाल, तो इनका समय भी माना जाता है दोस्तों दसवीं शताब्दी, और इनके बारे में ज़्यादा जानकारी उपलब्ध नहीं हो पाती हमें, और इनकी जो रचना है सिर्फ उसका ही ज्ञात है कि वो रचना है भविष्यतकः, और ये जो एक चरित काव्य का नवीनतम रूप माना जाता है। क्लियर है दोस्तों। अब हम आगे पढ़ेंगे अब्दुल रहमान, या इन्हें कहा जाता है अधमान। तो यहाँ बीच में मिसप्रिंट हो गया दोस्तों, अधमान, द के बाद ह लगेगा और द हलंत हो जाएगा, अधमान। तो कई बार इनका जो दूसरा नाम है देखिए अब्दुल रहमान, या फिर इनको कहते हैं अधमान, तो आपने इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। तो पीछे एक बार एग्जाम में प्रश्न इस तरीके से पूछा था कि संदेश रासक किसकी रचना है, और वहां पर जो विकल्प दिया गया था अब्दुल रहमान को छोड़ के दूसरा जो नाम इनका बताया गया था अधमान, तो हमें दोनों इनके नाम याद होने चाहिए, ठीक है। तो इनकी जो प्रमुख रचना है संदेश रासक, और इसका समय बारहवीं शताब्दी का उत्तरार्ध और तेरहवीं शती का प्रारंभ माना जाता है। तो देखिए इसका कोई एग्जैक्ट टाइम पीरियड अभी मालूम नहीं है कि ये कब लिखी गई है, लेकिन कहा यह जाता है कि बारहवीं शताब्दी का अंत और तेरहवीं शताब्दी का जो शुरुआती समय है वहां पर इसको माना जाता है कि उस वक्त शायद इसकी रचना हुई होगी, ठीक है। संदेश रासक प्रथम धर्मेत्र रास ग्रंथ है, तो धर्मेत्र प्रथम रास ग्रंथ है दोस्तों ये, इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। तो देसी भाषा में किसी मुसलमान द्वारा लिखित यह प्रथम ग्रंथ है, है ना। तो हम हमारी जो देशी भाषा है उसमें मुसलमान द्वारा लिखित पहला ग्रंथ इसको माना जाता है। बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है ये भी, इसको भी याद रखना कि किसी मुसलमान द्वारा पहली बार देशी भाषा में लिखा गया ग्रंथ है संदेश रासक। तो खंड काव्य है ये। खंड काव्य मैंने आपको पहले कहा कह दिया कि जिसमें जीवन की किसी एक घटना को लेकर के क्या किया गया हो, वर्णन किया गया हो। तो इसमें भी उस विक्रमपुर की जो वियोगिनी है उसके सिर्फ विरह की कथा को ही वर्णित किया गया है। तो क्लियर है दोस्तों, खंड काव्य है ये। और ये था अब्दुल रहमान के बारे में थोड़ी सी जानकारी। इसके साथ ही साथ दोस्तों जो अपभ्रंश में क्या हुआ था कि अपभ्रंश में दोहा काव्य परंपरा चली थी। तो इसीलिए क्या कहा जाता है कि जैसे गाथा या गाहा कहने से प्राकृत का बोध होता था, ठीक वैसे ही पीछे बोलते हैं कि जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल की बुक होगी उसमें आपको ये चीज़ मिल जाएगी। उन्होंने कहा था कि जैसे गाथा और गाहा कहने से प्राकृत का बोध होता है, उसी तरीके से दोहा या दूहा कहने से क्या है, अपभ्रंश का बोध होता है। तो अपभ्रंश में देखिए दोहा काव्य परंपरा क्या थी, प्रचलित थी। तो छठवीं शताब्दी में परमात्मा प्रकाश जो और योगसार जो जोइंदु की थी, ठीक है, ये दो रचनाएं थी। तो ये किसमें थी, दोहा काव्य परंपरा में मानी जाती हैं। और जो दूसरे हुए इसमें देखिए छठवीं शताब्दी से ही दोहा क्या है एक तरीके से शुरू हो गया था और बाद में अन्य जो अपभ्रंश के कवि हुए उन्होंने उसको अपनाया। इसीलिए तो कहते हैं कि बाद में जो गाथा या गाहा कहने से प्राकृत का बोध होता था पहले, और बाद में क्या हो गया, दोहा या दुहा कहने से अपभ्रंश या लोक प्रचलित जो काव्य भाषा थी उसका। क्लियर है दोस्तों? तो इस परंपरा को देखिए फिर शुरुआत तो इसकी जो हिंदू ने छठवीं शताब्दी में की, लेकिन उसके बाद इसको कंटिन्यू किसने रखा, पाहुड़ दोहा में जो ग्यारहवीं शती में मुनि राम सिंह ने लिखी। क्लियर है दोस्तों? तो ये था अपभ्रंश में दोहा काव्य परंपरा। और फिलहाल अपभ्रंश के जो प्रमुख रचनाकार और कवि हैं दोस्तों वो यहीं पर संपन्न होते हैं। अब हम पढ़ लेते हैं लौकिक साहित्य, जो हमारी आदिकाल का आखिरी बिंदु है। ठीक है दोस्तों, तो ऐसा साहित्य जो लोगों की संवेदनाओं से उपज कर उसका संवर्धन, संचयन और प्रस्तुतिकरण करता है। देखिए लौकिक साहित्य का मतलब क्या होता है कि ऐसा साहित्य जो लोगों से जुड़ा हुआ हो एक तरीके से, है ना, लोक साहित्य जिसको आप कह सकते हैं कि ऐसा साहित्य जो लोगों से जुड़कर उनके गले के हार बनकर रहता है या गले का हार बनकर रहता है। लोगों द्वारा ही इस साहित्य का संरक्षण किया जाता है। आदिकाल में रचित लौकिक साहित्य इस प्रकार है, ढोला मारूरा दूहा और बसंत विलास। तो ये लौकिक साहित्य की जो दो महत्वपूर्ण ग्रंथ हैं दोस्तों। तो लौकिक साहित्य आप समझ गए कि लोगों का ऐसा साहित्य जो सिर्फ लोगों से जुड़, जो लोगों से ही जुड़ा हो और वही क्या करते हैं उसको एक तरीके से उसको संरक्षित रखते हो, है ना। क्लियर है दोस्तों, उसको कहा जाता है लोक साहित्य। और इनकी इसकी जो प्रमुख रचनाएं हैं देखिए ढोला मारूरा दूहा और बसंत विलास। तो आदिकाल में ये दो ग्रंथ ही हमें उपलब्ध होते हैं। क्लियर है, जो प्रमुख हैं। देखिए ढोला मारूरा दूहा के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं कि इसके जो मूल कवि हैं दोस्तों वो कौन है, वो है कलोल कवि। ग्यारहवीं शताब्दी में रचित लोक भाषा काव्य है। तो देखिए लोक भाषा मैंने पहले भी कह दिया कि ये क्या है, लोक भाषा में ही रचित है, ठीक है, इसीलिए तो ये लौकिक साहित्य के अंतर्गत आता है। दोहा छंद में रचित है। तो देखिए अपभ्रंश की हम बात कर रहे थे, ठीक है, तो उसमें क्या चीज़ है, दोहों के, के अंतर्गत ही इसको क्या है एक तरीके से रचा गया है, किसको, ढोला मारूरा दूहा को ही, ठीक है। सत्रहवीं शताब्दी में कुशल राय द्वारा इसका विस्तार किया गया। देखिए पहले तो इसको जो मूल कवि हैं इसके कलोल माने जाते हैं, लेकिन सत्रहवीं शताब्दी में इसको क्या किया, विस्तृत किया गया, किसके द्वारा, कुशल राय के द्वारा, ठीक है दोस्तों। तो ये जो ढो, जो ढोला मारूरा दूहा है, ये ढोला और मारवाड़ी की प्रेम कथा है। किस तरीके की कथा है ये देखो दोस्तों, प्रेम कथा है, ठीक है। तो इसमें देखिए ये जो प्रमुख चीजें क्या है, बाल विवाह, विरह और विवाहित प्रेम कथा का वर्णन। तो कहा जाता है कि जब ढोला और जो मारवाणी थे ये अत्यंत छोटे थे या दो ढाई ढाई साल के थे, तो उस वक्त इन दोनों का एक तरीके से ब्याह कर दिया गया था। बाद में क्या होता है कि वो उसका ब्याह किसी और से हो जाता है, ठीक है, ढोला का, और इस चक्कर में मारवाणी उससे क्या हो जाती है, एक तरीके से दुखी और व्यथित हो जाती है, तो बहुत सारा प्रयास प्रयास करती है उसको पाने का, और अंत में वो एक दूसरे से मिल भी जाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि नारी हृदय की इसमें क्या हुई, एक तरीके से मार्मिक अभिव्यंजना हुई है, ठीक है ना। तो ये था दोस्तों ढोला मारूरा के बारे में थोड़ी सी जानकारी।
लौकिक साहित्य के अंतर्गत आने वाली जो अगली रचना है दोस्तों वो है वसंत विलास। इसमें देखिए कि तेरहवीं शताब्दी में रचित ये काव्य ग्रंथ है और इसके जो रचनाकार हैं दोस्तों उनके बारे में कोई जानकारी उपलब्ध नहीं है कि ये किसके द्वारा रचित है। क्लियर है दोस्तों। अगला है कि सर्वप्रथम यह रचना हाजी मोहम्मद स्मारक ग्रंथ में सन उन्नीस सौ बावन ईस्वी में प्रकाशित हुई। तो कहां पर यह प्रकाशित हुई तो दोस्तों उन्नीस सौ बावन ईस्वी में हाजी मोहम्मद स्मारक ग्रंथ में। तो इसके जो प्रथम संपादक हैं देखिए वो थे केश केशवलाल हर्षाद राय। तो कौन थे? केशवलाल हर्षाद राय इसके पहले संपादक माने जाते हैं। और चौरासी दोहों में रचित ये श्रृंगारिक काव्य है। इसमें बसंत और स्त्रियों पर उसके विलासपूर्ण प्रभाव का चित्रण किया गया है। इस कृति में आदिकाल के जनजीवन का वह सरस पक्ष उभरता है जिसे आचार्य रामचंद्र शुक्ल शायद तलवारों की झंझनाहट के अधिक्य के कारण नहीं सुन पाए थे। तो ये पंक्तियां कही हैं दोस्तों डॉक्टर नागेंद्र ने हिंदी साहित्य के इतिहास में, कि ये कह रहे हैं कि इस कृति में आदिकाल का जो जनजीवन है उसके सरस पक्ष पक्ष को उभारा गया है, जिसे शायद आचार्य रामचंद्र शुक्ल तलवारों की झंझनाहट के अधिक्य के कारण नहीं सुन पाए थे। कहने का मतलब ये क्या था कि इस तरीके की जो रचनाएं रची जा रही थी, या यूं कहें जो जनमानस की या फिर श्रृंगारिकता की जो जैसी रचनाएं उस वक्त रची जा रही थी, उनसे क्या है शायद अछूते रह गए थे कौन, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, ये डॉक्टर नागेंद्र कहते हैं। तो ये था दोस्तों लौकिक साहित्य और उसके अंतर्गत आने वाली जो दो प्रमुख महत्वपूर्ण जो रचनाएं थी, वसंत विलास और ढोला मारूरा दूहा। हालांकि इसके अलावा जयचंद प्रकाश और जयमंक जस चंद्रिका भी आती हैं दोस्तों, तो उनके बारे में हमने अपनी पीछे वाली वीडियो में थोड़ी बहुत जानकारी हासिल कर ली थी जितना उसमें था। तो दोस्तों ये था आदिकाल। आदिकाल के अंतर्गत आने वाले जितने भी हमारे महत्वपूर्ण टॉपिक्स थे उनको हमने क्लियर करने की कोशिश की है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा दोस्तों तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना ना भूलें। फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।